एवरीवन, इस वीडियो में हम Class 9th की Science की बुक का चैप्टर 6 जिसका नाम है टिश्यूज स्टार्ट करने वाले हैं। सो लास्ट वीडियो में हमने मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज के बारे में पढ़ लिया था, तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं परमानेंट टिश्यूज के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What happens to the cells formed by meristematic tissues? They take up a specific role and lose the ability to divide. As a result, they form a permanent tissue. तो उन सेल्स के साथ क्या होता है जो कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज से फॉर्म होते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो एक स्पेसिफिक रोल ले लेते हैं और जो एबिलिटी होती है डिवाइड होने की उसको लॉस कर देते हैं, जिसका रिजल्ट कुछ ये आता है कि वो परमानेंट टिश्यूज में चेंज हो जाते हैं। दिस प्रोसेस ऑफ टेकिंग, और ये प्रोसेस जिसमें को-, कोई भी स-, जो टिश्यू है वो अपना परमानेंट शेप, साइज और फंक्शन ले लेता है, तो हम उसको डिफ्रेंशिएशन कहते हैं। Differentiation lead to the development of various type of permanent tissues, और डिफरेंशिएशन से ही जो बहुत सारे टाइप्स के जो हमारे परमानेंट टिश्यूज हैं वो फॉर्म होते हैं। अब यहाँ पे आपको एक एक्टिविटी दे रखी है, आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर आपको यहाँ पे एक प्लांट स्टेम ले लेनी है और हमें अपनी टीचर की हेल्प से उसको बहुत पतले पतले स्लाइसेस में कट कर देना है। अब हमें क्या करना है, उन स्लाइसेस को हमें सैफ्रानिन से स्टेन कर लेना है। अब हमें क्या करना है, अब हमें एक नीटली कट सेक्शन लेना है और उसको स्लाइड पे रख देना है और उसके ऊपर हमें ग्ल-, ग्लिसरीन की ड्रॉप डाल देनी है। अब हमें इसको क्या करना है, अब हमें इसको कवर कर देना है कवर स्लिप से और हमें उसको माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करना है। अब हमें बहुत सारे टाइप्स के सेल दिखेंगे और उनके अरेंजमेंट दि-, दिखेंगे, तो हमें उसको भी अरे-, ऑब्जर्व करना है और हमें फिगर 6.3 से इसे कंपेयर करना है। तो अब हम, हमें यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, क्या जो सारे सेल थे वो सिमिलर थे स्ट्रक्चर में, वहाँ पे आपने कितने टाइप के सेल देखे, ठीक है। और थर्ड क्वेश्चन है, can we think reason why there would be so many types of cell, वहाँ पे इतने टाइप के सेल क्यों थे, ठीक है। तो बस इतना ही पूछा है। अब यहाँ पे जो परमानेंट टिश्यूज होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा सिंपल परमानेंट टिश्यू और दूसरा होता है हमारा कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट पढ़ने वाले हैं सिंपल परमानेंट टिश्यूज के बारे में। तो a layer of cells beneath the epidermis are generally simple permanent tissues. तो वो लेयर चूँकि, अ, जस्ट एपिडर्मिस के नीचे ही होती है, वो हमारे जन-, अ, क्या होते हैं, सिंपल परमानेंट टिश्यूज होते हैं। Parenchyma is the most common simple permanent tissue. जो पैरेन्काइमा है वो बहुत ज़्यादा कॉमन सिंपल परमानेंट टिश्यूज है। वो बहुत, वो जो रिलेटिवली अनस्पेशलाइज्ड सेल्स है होते हैं उनसे मिलके बना होता है, जिनकी जो सेल वॉल होती है वो बहुत ज़्यादा थिन होती है। दे आर लिविंग सेल्स, वो सारे लिविंग सेल्स होते हैं। They are usually loosely arranged, thus large space between, uh, cells are found. और वो लूजली अरेंज होते हैं जिसकी वजह से जो उनके बीच में बहुत ज़्यादा स्पेस पाया जाता है, ठीक है। और ये जो टिश्यूज होते हैं वो जनरली फूड को स्टोर करते हैं।
उसके बाद ये कह रहे हैं in some situation it contains chlorophyll and performs photosynthesis and then it is called chlorenchyma. Chlorenchyma. तो कुछ सिचुएशंस में क्या होता है, ये क्लोरोफिल को कंटेन करते हैं और, और क्या होता है वो फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो तब हम इसको बोलते हैं क्लोरेनकाइमा। और जो एक्वाटिक प्लांट्स होते हैं उनमें क्या होता है, उनके अंदर लार्ज एयर कैविटीज होती हैं पैर, पैरेन्काइमा में, ठीक है। जो लार्ज, जो एक्वाटिक प्लांट्स होते हैं उनके जो टिश्यूज होते हैं पैरेन्काइमा के, उनमें बहुत ज़्यादा एयर कैविटीज़ होती हैं, बहुत बड़ी बड़ी, जो कि उनको फ्लोट करने में मतलब तैरने में हेल्प करते हैं। तो इस टाइप के पैरेन्काइमा को हम बोलते हैं एरेनकाइमा। क्या बोलते हैं? Aerenchyma. The flexibility in plants is due to another permanent tissue called collenchyma. तो जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है प्लांट्स में वो एक परमानेंट, दूसरे टाइप के परमानेंट टिश्यूज़ की वजह से आती है, जिनको हम कहते हैं कॉलेनकाइमा। क्या कहते हैं? कॉलेनकाइमा। तो ये क्या करते हैं, जो बहुत सारे पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के, जैसे मान हो गया, जैसे मान लीजिए हमारे हो गए टेंड्रिल्स, स्टेम्स, जो होती है क्लाइंबर ट्रीज की, वो उनको बेंडिंग में हेल्प करते हैं बिना टूटे। जैसे हमारी करेले की बेल हो जाती है, है ना, लौकी की बेल होती है, तो वो ऐसे ऐसे कर्व होती हुई जाती है ना, तो वो उनको इस तरह से बैंड होने में हेल्प करते हैं बिना टूटे, ठीक है। उसके बाद कह रहे हैं it also provides mechanical support, और ये मैकेनिकल सपोर्ट को भी प्रोवाइड करते हैं। We can find this tissue in leaf stalks below the epidermis. तो हम इस टिश्यू को कहाँ कहाँ पे फाइंड कर सकते हैं, जो लीफ स्टॉक्स होती हैं एपिडर्मिस की उसके नीचे। The cells of this tissues are living, इस, इस टिश्यू के जो सेल होते हैं वो लिविंग होते हैं, elongated and irregularly thickened at corners, और वो क्या कॉर्नर से क्या होते हैं, इरेगुलरली थिक होते हैं। There is very little intercellular space, और उनके बीच में बहुत कम, अ, इंटरसेल्यूलर स्पेस होता है। उसके बाद है yet another type of permanent tissue is sclerenchyma. क्या है स्क्लेरेन्काइमा? ये, अ, ये जो Tissue है ये प्लांट्स को क्या बनाता है, हार्ड और स्टिफ बनाता है। We have seen the husk of a coconut. हमने कोकोनट की हस्क देखी है ना, जो आउटर कवरिंग होती है कोकोनट की, जो नारियल की आउटर कवरिंग होती है वो हमने देखी है ना, वो कितनी हार्ड होती है, तो वो उसमें हमारा स्क्लेरेन्काइमा ही होता है। We have seen, uh, it is made up of sclerenchymatous tissue. जो इसकी हस्क होती है वो स्क्लेरेन्काइमेटस Tissue की वजह से मि-, अ, बनी होती है। The cells of this tissues are dead. जो, अ, सेल होते हैं इस टिश्यूज के वो डेड होते हैं। They are long and narrow as the walls are thickened due to lignin. और जो ये उनकी जो ये जो होते हैं टिश्यूज वो लॉन्ग होते हैं और नैरो होते हैं जो और जो उनकी वॉल होती है वो थिक होती है लिग्निन की वजह से। Often these walls are so thick that there is no intercellular space in the cell और इन सेल्स के बीच में बिल्कुल भी इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं होता। This tissue is present in stems around vascular bundles in veins of leaves and in hard covering of seeds and nuts और ये जो Tissue होता है वो कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होता है? प्रेजेंट होता है, ये होता है स्टेम्स में वस्कुलर बंडल के चारों तरफ़ वेन्स में लीफ की, है ना? और जो हार्ड कवरिंग होती है सीड्स और नट्स की उसमें। It provide strength to the plant parts और ये जो प्लांट पार्ट्स होते हैं, ये उनको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहे हैं, आपको फिर से एक एक्टिविटी दी है एक्टिविटी सिक्स पॉइंट थ्री इसमें आपको करना क्या है, आपको कुछ फ्रेश लीव्स ले लेनी है टूटी हुई रोहियों की। उसके बाद हमें इसको स्ट्रेच करके तोड़ने की कोशिश करनी है प्रेशर अप्लाई करके। अब हमें इसको तोड़ते वक्त हमें इसको स्ट्रेच रखना है ताकि जो इसका जो पील है या फिर जो स्किन है वो उसके बाहर निकल जाए कट की तरफ़ से। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस, इस पील को निकाल लेना है और हमें इसको पेट्री डिश में जो कि पा, जिसमें पानी भरा हो उसमें हमें रख देना है। अब हमें इसमें कुछ सैफ्रेनिन की ड्रॉप्स डाल देनी है। अब हमें कुछ मिनट्स के लिए रुकना है और उसके बाद हमें इसे जो हमने करी है ना स्किन उसको हमें स्लाइड पे ट्रांसफ़र कर देना है और उसके ऊपर हमें कवर स्लिप को इसको प्लेस कर देना है इस पर अब हमें इसको माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करना है। अब ये कह रहे हैं आपने क्या देखा आउटर मोस्ट लेयर में? तो जो हमने देखा आउटर मोस्ट लेयर में वो क्या होता है? वो वो होती है epidermis. The epidermis is usually made up of single layer of cells. जो एपिडर्मिस होती है वो सिंगल लेयर से बन, मिलके बनती है सेल्स की। In some plants live live in dry habitats. कुछ प्लांट्स जो कि ड्राई हैबिटेट्स में रहते हैं। The epidermis may be thicker since protection against water loss in critical. तो जो कुछ जो हमारे जो प्लांट्स होते हैं जो कि ड्राई हैबिटेट्स में रहते हैं तो उनकी जो एपिडर्मिस होती है वो थिक होती है ताकि वो वाटर से वाटर लॉस से प्लांट्स को प्रोटेक्ट कर सके। The entire surface of a plant has an outer covering epidermis. तो जो एंटायर सरफेस होती है प्लांट की उसके पास एक आउटर कवरिंग होती है एपिडर्मिस की। It pro it protects all the parts of the plant. और ये जो सारे पार्ट्स होते हैं ना प्लांट्स के उसको ये प्रोटेक्ट करती है। और जो एरियल पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के उसमें क्या होता है, जो प्लांट वो क्या होता है, वो ना एक वैक्सी लेयर को क्या करते हैं, वो सिक्रेट करते हैं, ठीक है, जो कि वाटर रेजिस्टेंट लेयर होती है आउटर सरफेस में, है ना। तो ये ये जो ये क्या होता है, ये ना वाटर लॉस से ये भी बचाती है, ठीक है। और मैकेनिकल इंजरी और जो इन्वेंशन होती है ना पैरासाइटिक फंगी से, उससे भी जो प्लांट है उनको बचाती है। तो इसका मतलब ये है कि उसके पास एक प्रोटेक्टिव रोल है प्ले करने के लिए। और जो एपिडर्मल टिश्यूज़ के जो सेल होते हैं वो एक कॉन्टीन्यूस लेयर को फॉर्म करते हैं और उनके बीच बीच में कोई भी इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं होता और जो ज़्यादातर एपिडर्मल सेल्स होते हैं वो फ्लैट होते हैं, ठीक है? और often their outer and side walls are thicker than the inner cells inner wall तो जो उनकी आउटर वॉल होती है वो इनर वॉल से ज़्यादा थिक होती है। We can observe small pores here and there in the epidermis of the leaf और हम जो छोटे छोटे पोर्स होते हैं तो जो उसके छोटे छोटे पोर्स होते हैं इन एपिडर्मिस के उसमें मतलब इन प्लांट्स में तो क्या होता है, वो क्या करते हैं, वो उनको हम स्टोमाटा कहते हैं। तो स्टोमाटा उन वो दो, दो किडनी शेप के सेल्स से आ, क्या होते हैं वो एनक्लोज्ड होते हैं जिनको हम बोलते हैं गार्ड सेल्स। और वो क्या होते हैं वो ट्रांस एक्सचेंज ऑफ़ गैसेस और ट्रांसपीरेशन होते हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ये देखो इस तरह से आपको दिखेगा कि ये रहे आपके ये जो आपको बीच में इनकी स्पेस दिख रहा है ना ये हमारा स्टोमाटा है उसके जो साइड में जो दो दिख रहे हैं ये हमारे गार्ड सेल्स हैं ठीक है। उसके बाद आपको दे रखा है epidermal cells of roots whose function is water absorption commonly bear long hair like parts that greatly increase the total absorptive surface area. तो जो एपिडर्मल सेल्स होते हैं रूट्स के, जिनका जो फ़ंक्शन होता है वो वाटर एब्जॉर्प्शन होता है तो उनके जो लंबे लंबे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो वाटर एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं उनके। जैसे जो पार्ट्स होते हैं जो greatly increase the total absorptive surface area और ये क्या करते हैं, ये जो ग्रेटर जो हमारा एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया होता है उसको इंक्रीज करते हैं। In some plants like desert plants जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं उनमें epidermis has a thick waxy coating of cutin on its outer surface उसमें क्या होता है, जो हमारी एपिडर्मिस होती है एपिडर्मिस की लेयर जो प्लांट्स में होती है, वो क्या होती है, उसके ऊपर एक थिक वैक्सी कोटिंग होती है क्यूटीन की। और क्यूटीन क्या है, वो क्यूटीन एक केमिकल सब्सटेंस है जिसके पास वाटर प्रूफ क्वालिटी होती है। Can we think of a reason क्या हम इसका रीजन जान सकते हैं? ठीक है तो अब यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन पूछा है is the outer layer of a branch of of a tree free tree different from the outer layer of young stem क्या जो ट्री की ब्रांच है, वो ट्री के क्या कहते हैं ट्री की जो हमारी पुरानी वाली वो होती है, वो उससे अलग होगी। जो हमारी यंग स्टेम है, क्या वो ट्री की ब्रांच से अलग होगी? तो ऑब्वियसली अलग होगी। देखो अब कैसे तो as plants grow older the outer protective tissue undergo certain changes तो जैसे जैसे जो प्लांट है वो ग्रो होता है तो जो आउटर प्रोटेक्टिव Tissue होता है वो कुछ चेंजेस उसमें आते हैं। A strip of secondary meristem located in cortex forms layers of cell which constitute the cork. तो जो स्ट्रिप होती है सेकेंडरी मेरिस्टेम की, वो क्या होती है, वो कॉर्टेक्स फॉर्म में चेंज हो जाती है और वो एक कॉर्क में बदल जाती है। Cells of cork are dead and compactly arrange without intercellular space. तो जो सेल्स होते हैं कॉर्क के वो क्या होते हैं, वो डेड होते हैं और कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं बिना किसी इंटरसेल्यूलर स्पेस के। They also have a substance called suberin in their walls that makes them impervious to gases and water. और उनके पास एक सब्सटेंस होता है जिसको हम सुबरीन भी कहते हैं, जो कि उनकी वॉल्स पे होता है, जो कि उनको इम्पर्वियस बनाता है गैस और वाटर के। तो अब हम कॉम्प्लेक्स टिश्यूज़ के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.